जन्नी सीता मैया के जो पिता हैं महाराजा जगत वेविदे एराज हैं बड़े योगी मुनी भी उनकी आगे हाग जोड़ते हैं तो कथा सुनी होगी किसी ने आकर कहा महाराज महर में आग लगी नगर में आग लगी तो बोले क्या परक पड़ता है कैसे रहो एक नए नए साथुता का अभीमान हो गया कहा मैंने वेरा कि किया है मैंने इतना छोड़ा ये साथुता भी कोई बड़ी परिक्षाएं लेले वाली हो जाते हैं कभी-कभी जो छोड़ा उसका ही अभिपान हो जाता है तो उनके प्रूश ने कहा कि जाओ पहले महाराज जनक से शिक्षा प्राओ राजा जनक को यह बारता लाव कर रहे हैं किसी ने आतर नगर में आग रगी राजा जनक कहते हैं छोड़ो बैठो इतनी संदर रवबच चले हैं यह आग तो लगती रहती हैं इसकी क्या पराह करना शाथू सोचने लगा कैसा राजा है इसकी तो प्रजा चल जाए पंतर के टुपड़े हैं जार हमने जोड़े जार किसी ने जोड़े यह पंतर धर्दी कभी किसी की हुई नहीं नहीं है इस दर्दी के ऊपर एक सुई की नोग बला पर जमीर नहीं दोगा कहता हुआ वो दूरी को धन भी विश्राम को उप्राप्त करने यहीं कुरुक्षे प्रभावित नहीं हो तोड़ी देर में आया सेवत महराज महराज महर को भी अगनी में पकड़ लिया है अब साथ में वोचार मरिलाया का महराज बस करो भावच चल चाहिए प्रभावित नहीं करती है तो थोड़ी बहुत आग है इससे प्रभावित नहीं होना चाहिए बड़ा में राव चाहिए तब तक से नहीं का महराज उचलिये बागिये और क्या कहें महराज आपका जो पीतंबर आपने धाल लगिया है उसको भी आपने पकड़ दिया है तब में बोले है श्री नश्वर है एक ना एक दिन को जा कि तब तो लोगों को लगती आदी भूट करके अगरी लडाना पड़ेगी भगवार अक्वें पालूंने बैठे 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 अगनी का दान दे रहे हैं इसलिए बैठे रहो अज साधू तो उच्छा उसने कहा कि गुरुजी हमें कहां फसाया हम तो वागी अपनी जाद रही लो जन पिता के घर के घर में जंबाने जनन लिया हो ना वो पिता ही साधार नहें ना वो सीता ही साधार नहें बैपनी जोली में डालते हुए मेरा हुआ ऐसे पुता जा रहा है कि मानो इमानो मेरी तो सर्वस वसंपतिया लुट गई मेरे तो प्राण नी निकले चले जाने में